नमस्कार दोस्तों स्वागात आप सभी का इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के पहली एयर टेक्सी के बारे में क्या है यह एयर टेक्सी कब शुरू हुई किसके द्वारा शुरू की गई कहां पर शुरू की हर वीडियो का हर चीज का एनल्सिस वीडियो में करेंगे इस टेक्सी सर्वेस। फस्ट एर टेक्सी सर्वेस। इंडिया। कहां से शुरू की यह शुरू की चंडिगड एयरपोर्ट से खेक है अंदर उडान स्कीम। उडान मुतलब उडे देश का आम नागरिक। देश का आम नागरिक। तो इस यह जो Central Government की स्कीम है इस स्कीम के अंडर सीम मनोहरलाल खटर जो हर्याना के मुख्य मंत्रिया उन्होंने पहले एर टेक्सी सर्विस को शुरू किया चंडिगर एरपोर्ट से और कब शुरू की गई 14 जनवरी 2021 तो क्या है इसकी खासिएद ये जो एर टेक्सी है इसकी कीपासिटी है एक पाइलेट ओर टीन पैसेंजर सीट की यानि कि इस टेक्सी में एक पाइलेट होगा और टीन पैसेंजर इसमें जा सकेंगे ये अभी तक की जो है lightest twin engine plane इसको कहा जा रहा है इस taxi को दुनिया का जिसका weight है 760 kg की ये इसका weight है जो कि lightest twin engine plane है दुनिया का अभी तक का और normally जो plane है वो चलते है ATF यानि कि aviation turbine fuel पे लेकिन ये जो air taxi scheme के अंडर जो plane है ये चलेगा AV gas या standard 92 octane petroleum के के मदद से बजाए की ATF aviation turbine fuel के और इसकी range जो है ये है 742 nautical mines तो आपको यहाँ याद रखना है इसकी seating capacity one pilot, three passengers इसका weight और important एक और की fuel AV gas ये standard 92 octane petroleum next है जो air taxi है इसमें जो small twin engine है क्योंकि हमने last में पिछली इसवे में देखा हमने के air taxi is the lightest twin engine plane तो जो engine है वो है Tecnam P260 तो ये है इसका twin engine जो इसमें use किया गया है और इसको produce किया गया है costuzioni aeronauti टेकनम के द्वारा ये है company का नाम और अगर आपने इसमें जाना हो इसमें अगर आगर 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 आप बैठेंगे तो इसमें आपको per seat का price पड़ेगा मेट्रो टष्ट ट्री जो सिटीज है उसमें एयर केनेक्टिविटी को बहतर किया जाए और जो आम इनसान अस तक पहुंचा जाए तो उसका यह जो एम है इसके अंडर जो है इसकी को चलाये गया है Central Common के दोरह इसके दोरह subsidy भी दी जाएगी इसके उपर जो 14 जनवरी 2021 को शुरू किया जैसे मैं आपको बताया मनहोरलाल खटल जी ने तो first phase जो है वो चंडिगर्टू हिसार रूट इसको start किया गया 18 जनवरी 2021 में second phase हिसार तू दहरादून यह start किया गया और 13 जनवरी 2021 का इसका third phase है जिसमें इसमें include किया गया चंडिगर्टू दहरादून क्योंकि पहले चंडिगर्टू हिसार तू दहरादून अब किया गया चंडिगर्टू दहरादून और हिसार तू धरमशाला धरमशाला इन हिमांचल परदेश में इन दो जगाओं को और अधर रूर्स जो है हर्याना में इन सब में भी एर टेक्सी को इंक्लूड करने वाली है धीरे-धीरे करके और अब हम बात करेंगे एर टेक्सी सर्विस है क्या? तो एर टेक्सी एक स्मॉल कमर्स्यिल एरक्राफ्ट है जो फैसिलिडेट करता है फ्लाइट्स औन शोटर रूट्स और डाट्स टू डिमांड डिमांड पे जो छोटे रूट्स की फ्लाइट्स हैं उन्हें फैसिलेटिड करता है यह कमर्शियल एरक्राफ्ट जिसको हम बोलेंगे एर टैक्सी यह स्मॉल शॉटर रूट्स पे और कम लोगों को ही ले जा सकता है जैसे थ्री पैसेंजर्स और एक जो पाइलेट ह होगा वह इस सर्विस को कौन ओफर किया करेगा एयर टैक्सी इंडिया जिसको यह इसका जो शुट्यूल कॉम्यूटर एयरलाइन परमिट है जिसको इसने रिसीव किया कहां से इंडियन एवियेशन रेगुलेटर डिरेक्टरेट जनरल अफ सिविल अवियेशन के द्वारा दिसंबर 2020 में इसको यह शुट्यूल है इसको यह दिया गया था और उसके बाद से अब यह शुरुवात की गई 14 जनवरी से अभी तक की जो रिपोर्ट्स हैं उसके अंडर इस तरीके के जो रिजनल क्लेक्टिविटी स्कीम उडान उड़े देश कामनागरिक के अंदर 26 र पैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मुच फू वाच्चिन